Hello everyone, welcome to family Guru. तो दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूं कि आप सभी अच्छे होंगे। चलिए शुरुआत करते हैं आज की हेल्थ अपडेट से। साथियों, सर्दियों का मौसम जहां खाने पीने के लिहाज से बहुत अच्छा माना जाता है, वहीं कुछ लोगों को सर्दियां आते ही टेंशन हो जाती है, क्योंकि कुछ लोगों को सर्दियों में हाथ पैर की उंगलियों में सूजन आने की समस्या का सामना करना पड़ता है। इस सूजन की वजह से दर्द और खुजली भी परेशान करने लगती है। कई बार ये परेशानी इतनी बढ़ जाती है कि जूते चप्पल पहनना भी मुश्किल हो जाता है। सर्दियों में हाथ पैर की उंगलियों में सूजन की समस्या कई बार अर्थराइटिस की वजह से भी होती है, लेकिन यहाँ ये समझना बहुत जरूरी है कि आखिर वो सूजन क्यों होती है या क्यों आती है। असल में जब कड़ाके की ठंड पड़ती है तो हमारे हाथ पैरों की नसें सिकुड़ने लगती हैं, जिससे ब्लड का फ्लो ढंग से नहीं हो पाता। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको एक खास बात बता देती हूँ कि खूब मात्रा में पानी पिएं और कुछ घरेलू उपाय अपनाएं जिससे ये सूजन खत्म हो जाए। चलिए आपको ये टिप्स अब समझा देती हूँ, इसके खास तरीके। इसके लिए सबसे पहले आप नींबू के रस का उपयोग कर सकते हैं। दादी नानी के ये घरेलू नुस्खे आपको हाथ पैर की उंगलियों में होने वाली सूजन और खुजली से छुटकारा दिलाएंगे। इसके लिए नींबू का रस उंगलियों में लगाएं। चलिए अब दूसरा उपाय समझिए। अगर आपके हाथ पैर की उंगलियां ठंड से सूज गई हैं और उनमें खुजली हो रही है तो सरसों के तेल को हल्का सा गुनगुना कर उसे उंगलियों में लगाएं और फिर मोजे पहन लें। इससे आपको काफी राहत मिलेगी। और हाँ, एक बात का ध्यान जरूर रखें, सर्दियों के ठंडे पानी में काम करने के बाद तुरंत हाथों को आग या ब्लोअर पर ना सेकें। इसकी वजह से समस्या कम होने की बजाय और अधिक बढ़ सकती है। ऐसे में ठंडक कम करने के लिए आप गर्म कपड़े में थोड़ी देर हाथ पैर लपेट लें। इससे आपकी हाथ पैर की नसों में गर्माहट मिलेगी, यानी कि आपकी जब हाथ पैरों की नसों को गर्माहट मिलेगी तो उससे आपका जो ब्लड सर्कुलेशन है वो एकदम से ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों, आप एक काम और कर सकते हैं। हाथ पैर की उंगलियों में सूजन की समस्या को कम करने के लिए सुबह उठकर थोड़ी देर एक्सरसाइज करें ताकि शरीर में खून का संचालन बेहतर रहे। अगर किसी को ठंड में हाथ पैर में उंगलियां सूज जाती हैं, इसकी समस्या अधिक हो जाती है, तो उसको क्या करना है, उसको जैतून के तेल में हल्दी मिलाकर उस सूजन वाली जगह पर लगाना चाहिए। इससे काफी राहत मिलेगी। कुल मिलाकर बात इतनी सी है कि हमें हाथ पैर की उंगलियों को गर्माहट देनी है जिससे कि ब्लड सर्कुलेशन बेहतर हो सके। ऐसा होते ही सूजन गायब, यानी आपको डॉक्टर के दरवाजे जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी।